तमिलनाडु के जो लोग थे बिहारियों को मार रहे थे, जिसकी वजह से जो वहाँ के कुछ वीडियोज वायरल हुई।
अगर मान लीजिए पचास सौ पत्रकार किसी चीज़ को कवर कर रहे हैं तो वही व्यक्ति अकेले गलत नहीं हो सकता, या ऐसा भी हो सकता है कि सबसे पहले मनीष कश्यप ने ही चलाई हो उस चीज़ को।
उनकी जो कमाई थी लगभग 40 से 50 लाख रुपए, तो सरकार ने उनके अकाउंट को ही फ्रीज कर दिया। करना चाहिए था कि नहीं करना चाहिए था? यदि उनसे एक गलती हो जाती है तो क्या सरकार उनको माफ़ नहीं कर सकती है? नमस्कार, मेरा नाम नीतीश राजपूत है, आप देख रहे हैं sabse tej. आज हम बात करने वाले हैं मनीष कश्यप को लेकर कि मनीष कश्यप को आखिर जेल क्यों हुई। मेरे साथ जुड़ चुके हैं वरिष्ठ मान्यता प्राप्त पत्रकार अजय सिंह जी। तो भैया आपका sabse tej पर बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you भैया।
तो भैया आपको पता है कि मनीष कश्यप ने एक वीडियो बनाई थी बिहार और तमिलनाडु के मुद्दे को लेकर, जहां पर जहां जो बिहारी थे जो तमिलनाडु में जो काम कर रहे थे, तो तमिलनाडु के जो लोग थे बिहारियों को मार रहे थे, जिसकी वजह से जो वहाँ के कुछ वीडियोज वायरल हुई, तो जिसके कारण मनीष कश्यप इस बात को खबर, इस खबर को कवरेज करने के लिए तमिलनाडु गए, बिहार के जो मजदूर से उनसे मिले। आखिरकार बाद में पता चला कि जो कुछ वीडियोज वायरल हुई थी वो फर्जी थी और इसी फर्जी वाड़े के चक्कर में मनीष कश्यप को जेल हो गई है। खबर को कवरेज करना, इसकी वजह से क्या किसी को जेल हो सकती है?
देखिए, जो आ, हमारा संविधान जहाँ तक कहता है कि जब आप कोई खबर कवर करने जाते हो तो उसमें कितनी सच्चाई है, कितनी सच्चाई है इसको देखते हुए आप कवर करते हैं, या जो भी इस समय मामला आ रहा है, जैसे आप देख रहे हैं कि पोर्टल्स और जो पोर्टल्स चल रहे हैं उसमें कई भ्रांतियां हैं कि लोग जाते हैं और किसी भी मुद्दे पे खबर चला देते हैं, बाहर बात करने लगते हैं।
हम्म। बात करने लगते हैं, हम्म।
तो जब तक आपके पास मुद्दा एकदम क्लियर नहीं है तो उसको आप मतलब चला नहीं सकते हो।
हम्म।
सीधी सी बात है, आप मानते इस चीज़ को जानते होंगे कि आज हमारे यहाँ आप कोई भी मुद्दे पे जाइए, आज से नहीं, ये जब से सरकारें चली आ रही हैं या जब से हमारा चौथा स्तंभ चला आ रहा है, तो हुआ क्या है कि आप देखते हैं कि कहीं भी अगर आप कोर्ट जाइए या कहीं भी जाइए तो आपको सीधे सीधे बताया जाता है, कोर्ट में भी जो है आपकी जो प्रिंट मीडिया है उसको व्यक्ति मान्यता मान मानता है कि हाँ ये लिखा था, ये छपा था।
हम्म।
तो अब वीडियो का एनालिसिस करना ये बड़ी अद्भुत बात है कि वो वीडियो सही है या नहीं सही है।
बाद में जब पता चला कि वो सोशल मीडिया पे जो वीडियोज वायरल हुई थी वो फर्जी थी, उसके बाद में मुझे नहीं लगता कि मनीष कश्यप ने कोई फर्जी वीडियो बनाई होगी। जिसके बाद क्या हुआ, मनीष कश्यप ने कुछ ऐसी वीडियो दिखाएं जो लोग वहाँ से आए थे तमिलनाडु से कुछ बिहारी आए थे, उन्होंने खुद रिकॉर्ड की थी वीडियो जिसमें दिखाया जा रहा था किस तरह से उनको काटा मारा गया और उनके बहुत चोटें लगी थी। तो ये खबर कैसे फर्जी हो सकती है?
देखिए, अब ये तो सीधी सीधी बात है कि वो वीडियो एनालिसिस की जाए, साइबर सेल को दी जाए कि वो उस उस वीडियो के तथ्य कितने सही हैं और कहाँ तक वो वीडियो सही है, इसको क्लियर करके तब उस मुद्दे पे कोई बात कही जाए।
हम्म। और हम आपको बता दें, जो मुद्दा चल रहा था, जो बिहार तमिलनाडु का जो दिक्कत हुई थी, इसमें लगभग पचासों जो पत्रकार आए थे उन्होंने इस खबर को कवरेज किया, रेलवे स्टेशन पे गए या तमिलनाडु गए, लेकिन मनीष कश्यप पर ही कार्रवाई क्यों हुई?
देखिए, अब इस बारे में तो मैं ज़्यादा नहीं बोलना चाहूँगा क्यों चूँकि अगर मान लीजिए पचास सौ पत्रकार किसी चीज़ को कवर कर रहे हैं तो वही व्यक्ति अकेले गलत नहीं हो सकता, या ऐसा भी हो सकता है कि सबसे पहले मनीष कश्यप ने ही चलाई हो उस चीज़ को। लेकिन अब हमारे सीधे कहने का मतलब ये है कि आप जो है उसको साइबर सेल और जितनी भी व्यवस्थाएँ चल रही हैं उससे आप वीडियो को चेक कराइए कि वो वीडियो सत्य है या नहीं है।
पहले वीडियो की जानकारी होगी ये जो वीडियो वायरल हुई है ये सच है या नहीं है।
जी जी।
इसके बाद जैसे कि मनीष कश्यप की जो कमाई थी यूट्यूब पे लगभग लगभग 10 मिलियन से ज़्यादा उनके जो फॉलोवर्स हैं यूट्यूब पे मल्टीपल चैनल हैं, तो उनकी जो कमाई थी लगभग 40 से 50 लाख रुपए, तो सरकार ने उनके अकाउंट को ही फ्रीज कर दिया। ये करना चाहिए था कि नहीं करना चाहिए था?
देखिए, जब सरकारों के ऊपर बात बात आती है कोई, तो आप सरकार कोई भी हो, जब उनके ऊपर कोई अपना मुद्दा आता है तो ये सब सब कहीं लागू होता है।
हम्म,
रही पत्रकार, पत्रकार तो कठपुतली है,
हम्म।
सरकार के देखते हुए चलेगा। तो पहले तो इस चीज़ को क्लियर करना चाहिए। और मनीष कश्यप के साथ जो हुआ ये मतलब पत्रकार जगत के लिए बहुत अच्छा नहीं है।
बताएँ तो मनीष कश्यप ने अब तक हज़ारों वीडियो बनाई हैं, तो कहीं ना कहीं उन्होंने बहुत मदद की, लोगों की मदद की, आर्थिक स्थिति लोगों की बहुत सुधार किया, पैसे दिए, जैसे भी जैसे भी उन्होंने किया लोगों की मदद ही की। यदि उनसे एक गलती हो जाती है तो क्या सरकार उनको माफ़ नहीं कर सकती है?
नहीं, सरकार बिल्कुल माफ़ कर सकती है, इसके लिए उनको माननीय प्रधानमंत्री जी से मिलना चाहिए और अपनी बात को रखनी चाहिए। या प्रेस काउंसिल इंडिया है और इन सब जगह मिले, वो प्रधानमंत्री जी को अपनी चिट्ठी दें।
अब भैया आपको बताएँ तो एक और यूपी का मामला हुआ था, तो एक पत्रकार था जो पोर्टल का था, तो उन्होंने एक बीजेपी का एक जो नेता थे उनसे सवाल कर दिए ऑन कैमरा कि आपने जब चुनाव चुनाव चल रहा था तो मेरे गांव में आप आए तो आपने कहा कि मैं विकास में ये कराऊंगा ये कराऊंगा। उसके बाद टाइम बीत गया, 2-4 साल हो गए, तब जब पत्रकार ने उनसे ये पूछा कि आपने क्यों नहीं कराया, तो इसी बात को लेकर पत्रकार के इन सवालों को लेकर थी वो भड़क गए, उन पर कार्रवाई करवा दी और उनको जेल भेजने तक की नौबत आ गई थी। तो इस पर आप क्या कहना चाहिए?
देखिए, सीधे सीधे बात ये होती है कि नेता वो बीजेपी का हो या समाजवादी पार्टी का हो या कांग्रेस का हो या किसी भी अन्य पार्टी का है, नेता जो वादा करते हैं उनको पूरा करना चाहिए।
हम्म।
बस मेरा इतना ही कहना है।
सरकार ने वादे किए हैं उसी पर यदि पत्रकार सवाल करे तो ये क्या कोई अपराध में आता है क्या?
नहीं, बिल्कुल अपराध नहीं है।
हम भी जो है वोटर हैं और हमारा हक बनता है पूछने का और चौथा स्तंभ है।
जब पत्रकार के साथ ऐसा हुआ, पत्रकार को जेल उसको पकड़वा लिया गया, उसको जेल भेजने की नौबत आ गई थी, उसके बाद जब ये चीज़ें मीडिया में लीक हुई, उसके बाद उस पर जो कार्रवाई से रोका गया, यदि मीडिया में ये बात लीक नहीं होती तो शायद वो आज के टाइम पे जेल में होता है। तो क्या गवर्नमेंट से, सरकार से जो उनके जो वादे हैं या पत्रकारिता की बात छोड़ दीजिए, क्या आम आदमी उनको वोट देता है तो वो उनसे सवाल जवाब नहीं कर सकता है क्या?
ये हर अप, हर वोटर का अपना मताधिकार होता है और वो बिल्कुल सवाल जवाब कर सकता है। इसके लिए हम किसी के लिए टीका टिप्पणी नहीं कर सकते।